यदि तो आप बज़ेट प्राइज में एक बड़िया वाइरलास येफोन्स को ढूंड रहे हो तो ये है मेरे पास मीवी की तरफ से आने वाले एक ट्रूली वाइरलास येफोन्स जिनने की आप Amazon से परचेज कर सकते हो और इसके लिंक्स आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप में भी मिल जाएंगी तो बने रहे हैं आप इस वीडियो में क्योंकि इस वीडियो में हम अन्बॉक्स और रिव्यू करेंगे मीवी के इन डूओ पोर्ट को और साथ साथ बात करेंगे इसकी साउंड क्वालिटी इस पर मिलने वाले कुछ बड़िया फीचर और इसकी बैट लेम को मेंशन किया गया है अब बॉक्स में पीछे की तरफ चले तो यहाँ पर इस पर मिलने वाले कुछ मेंन फीचर और MRP के बारे में बताया गया है तो MRP तो है इसकी 2999 पर आप इन ट्रूली वार्लेस यह फोन्स को Amazon से सिरफ 1200 से 1300 रपे की प्राइस में फर्चेस कर सकते हो और यही तो आप इने खरीदना चाते हो तो लिंक्स इसकी आपको नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे तो चलिए अप जल्दी से इसे अन्बॉक्स करते है और चलते है इसकी इन्बॉक्स कॉंटेंट्स की तरफ तो बॉक्स में सबसे पहले हमें देखने को म मिलती है इसे चार्ज करने के लिए एक टाइप सी USB केबल और साथ ही में है कुछ एक्स्ट्रा इयर टिप्स भी तो फ्रेंट्स हमें यही सब कुछ कॉंटेंट्स इसके बॉक्स में देखने को मिलते हैं अब हम जल्दी है चलते हैं अपने इयर फोन की तरफ तो हमारे ये ट्रूली वायरलेस इयर फोन जाते हैं कुछ इस तरह के चार्जिंग केस में और मेरे पास है इसका ब्लैक कलर का वेरियंट वैसे एमजान पर आपको ये तीन और कलर वेरियंट में मिल जाएगा जो की है वाइट, ब्लू और रेड केस में उपर की तरफ आपको मीवी की ब्रेंडिंग मिलेगी और यहां बीच में आपको कुछ इस तरह की प्यानो ब्लैक फिनिश देखने को मिलती है इस तरह है इस चार्जिंग केस को चार्ज करने के लिए एक टाइप सी USB पूर्ट और इसे आप अपने किसी भी नॉर्मल फोन चार्जिंग एडप्टर से चार्ज कर सकते हो वैसे ये फास चार्जिंग को सपोर्ट करता है अब overall इसकी quality की ये तो हम बात करें तो प्राइस के इसाप से तो यार आपको चार्जिंग केस पर decent सी quality देखने को मिलती है लेकिन ये आता है इस काफी बढ़िया सी magnetic lead के साथ में बीज में हमें एक LED light देखने को मिलती है जो कि इस charging case और earphones के charging status के बारे में हमें बताती है और इन wireless earphones को कुछ इस तरह से रखने पर ये automatically charge होना शुरू हो जाते है और हमारे ये earphones आते हैं कुछ इस तरह के काफी बढ़िया से design में यहाँ पर आपको MiWi की branding देखने को मिलेगी और उसके नीचे आपको एक LED notification light देखने को मिल जाती है जो कि इन earphones के connectivity status के बारे में हमें बताती है earphones का जो design और quality है वो काफी बढ़िया है और साथी में दिखने में भी काफी premium लगते है और यही तो मैं इसके earbud को आपको उतार कर दिखाऊं तो अंदर की तरफ आपको कुछ इस तरह की metallic grill जो है वो देखने को मिलती है जो कि इन earphones को बनाती है और भी जादा durable तो overall earphone का design काफी बढ़िया है और यह काफी lightweight भी है और एक चीज जो specially मैं यहाँ पर mention करना चाहूँगा कि इसका in ear comfort भी काफी बढ़िया है और यही तो आप इसे पहन कर workout वगारा भी करते हो तब भी यह easily आपके कानों से बाहर नहीं आएंगे क्योंकि अपने इस design के कारण यह आपके ears में काफी comfortably और easily fit होते है अब बात करते हैं इसके connectivity की तो connectivity में यह support करता है Bluetooth 5.0 को तो ऐसे में आपको strong और बढ़िया connection मिलता है wireless range भी इसकी काफी बढ़िया है और यह आपके phone के साथ में easily और जल्दी से connect भी हो जाते है और एक बार इन earphones को मैं जल्दी से आपको अपने tap के साथ में भी connect करके दिखायता हूँ तो इन truly wireless earphones को अपने phone के साथ में connect करने के लिए आपको simply इने charging case से बाहर निकालना है और अब हमारे earphones pairing mode पर चले जाएंगे उसके बाद आपको जाना है अपने phone की Bluetooth settings में और यहाँ पर आपको इन earphones का नाम दिखाई दे रहा होगा आपको simply उस नाम पर tap करना है और हमारे earphones instantly हमारे phone के साथ में pair हो जाएंगे तो इसकी connectivity में तो मुझे कोई भी दिकत नहीं मिली और overall इसकी connectivity काफी अच्छी है अब बात करते हैं इस पर मिलने वाले main features की तो आपको इस पर touch controls देखने को मिल जाते है और इस price range में ये एक बढ़िया feature है आप इस तरह से इस पर tap करके call को pick कर सकते हो song को change कर सकते हो या फिर Google Assistant को भी trigger कर सकते हो तो ऐसे में छोटी छोटी चीज़ों को करने के लिए आपको बार-बार pocket से अपने phone को बाहर नहीं निकालना पड़ेगा आप directly इस पर tap करके इन features को access कर सकते हो जो कि एक इसका काफी बढ़िया feature है लेकिन earphone से volume को आप directly control नहीं कर सकते हो उसके इलावा ये sweat proof है और साथ ही में इसकी wireless range भी काफी बढ़िया है अब बात करते हैं इस पर मिलने वाले battery backup की तो कितने capacity की battery है ये कहीं पर भी clearly mention नहीं है वैसे इस पर आपको 7 गंटे का battery backup मिलता है जो कि again price के इसाब सहीं wireless earphones को value for money बनाता है उसके इलावा fast charging को ये support करता है और लगबग एक गंटे में ही हमारे ये earphones fully charge हो जाते है और 4 बार तक आप इन earphones को charging case से charge कर सकते हो तो overall battery backup काफी अच्छी है अब बात करते हैं इसकी sound और इसकी microphone की quality की तो sound quality यार इसकी average है और ये ही तो आपको loud music जा सुनना पसंद है तो ये earphones आपके लिए नहीं है क्योंकि इन earphones पर आपको loudness जो है वो इतनी बड़िया नहीं मिलती हाला कि base काफी बड़िया है लेकिन triple जो है वो आपको दभी हुई सी feel होती है और वहीं ये दितो हम इसके microphone की quality की बात करें तो इसकी mic की quality मुझे काफी impressive लगी ये तो आप इससे calls got end करते हो तो सामने वाले को आपकी अवाज जो है वो काफी clear ली जाएगी तो microphone की quality तो आपको बड़िया मिलती है लेकिन sound quality यार average है तो friends आखरी में अब हम बात करते है कि क्या आपको 1200 से 1300 रपेगी price range में इन truly wireless earphones की तरफ जाना चाहिए या फिर नहीं तो price के हिसाब से इसकी quality, design और battery backup तो काफी बड़िया है लेकिन sound quality इसकी इतनी बड़िया नहीं है और यहीं तो आपको loud music सुनना जादा पसंद है तो आप इन earphones की तरफ मज जाईएगा हाँ यहीं तो आपको calling के लिए एक truly wireless earphone चाहिए और साथ ही में आप light music सुनते हो तो फिर आप इन earphones की तरफ जा सकते हो तो फ्रेंट्स यही कुछ था आपकी इस वीडियो में I hope आपको इस वीडियो पसंद आई हो अगर आपको इस वीडियो पसंद आई तो प्लीज इससे like और शेयर जरूर करना और हम मिलेंगे किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाई